हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel motivation by Diksha में। छोटों को प्यार, बड़ों को नमस्कार। सो स्टूडेंट, आज के हम क्लास में डिस्कस करने वाले हैं कि स्किनर ने दो जीवों पर प्रयोग किया। सबसे फर्स्ट था चूहे पर और सेकंड प्रयोग किया है इन्होंने कबूतर पर। तो मैंने आप लोगों को चूहे के बारे में बताया है कि चूहे के बारे में इन्होंने कैसे करके प्रयोग किया है। अब हम देखेंगे आज कि कबूतर पर इन्होंने कैसे प्रयोग किया है, कैसे इसका निष्कर्ष निकाला है। पुनर्बलन के बारे में बताया है कि पुनर्बलन होता क्या है। किसी भी क्रिया को बार बार दोहराना या बार बार प्रक्रिया करना, प्रोसेस करना ही हमारा पुनर्बलन कहलाता है। और इन सिद्धांतों को किन किन नाम से जाना जाता है। सो गाइस, हमारे चैनल पे जो भी नए सब्सक्राइबर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाले आपको हर नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे टाइम टाइम पर। और वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक एंड कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। So student, that's play.
स्किनर महोदय जी का जो पहला प्रयोग था, उनका पहला प्रयोग उन्होंने रैबिट पर किया था, भूखे चूहे पर किया था, जिसका कलर वाइट कलर का था। अब सेकंड प्रयोग इन्होंने किया है कबूतर पर। तो देखते हैं कि जैसे कि आप पिक्चर्स के माध्यम से देख ही रहे होंगे कि जो स्किनर महोदय जी हैं वो कबूतर को एक बॉक्स में रख रहे हैं, जिसका नाम स्किनर बॉक्स के नाम से जाना जाता है। तो फर्स्ट है इसमें कि स्किनर ने सबसे पहले अपने प्रयोग में एक भूखे कबूतर को बॉक्स के अंदर बंद करके रख दिया है। जैसे कि आप पिक्चर्स में देख रहे हैं कि यहाँ पे क्या क्या है, रेड एंड ग्रीन कलर की लाइट्स लगी हुई हैं, की है यानी कि जैसे ये चोंच मारता है तो उसे भोजन के कुछ टुकड़े मिलने लगते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है फूड्स, फूड्स यानी भोजन के जो दाने हैं वहाँ पे एकत्रित होने लगते हैं। तो सबसे फर्स्ट में है कि स्किनर ने अपने प्रयोग में एक भूखे कबूतर को बंद करके रखा है। सेकंड है, कबूतर जो है वो बॉक्स के अंदर शांत बैठा है, बिल्कुल शांत बैठा है। उसके बाद कुछ समय बाद क्या किया जाता है कि स्किनर महोदय जी हैं वो बॉक्स के अंदर प्रकाश करते हैं, जिससे लाइट जलने लगती है। जैसे ही प्रकाश होता है तो कबूतर चोंच मारना प्रारंभ कर देता है। जैसे ही इसकी पर वो चोंच मारेगा तो उसे भोजन की प्राप्ति होने लगती है। वो ऐसा बार बार दोहराते हैं, ऐसा बार बार करके देखते हैं कि कबूतर क्या कर रहा है, क्या कौन सी क्रिया कर रहा है। तो जैसे ही वो बार बार लाइट जलाते हैं, प्रकाश करते हैं, वैसे ही कबूतर उस की पर चोंच मारता है तो उसे भोजन के कुछ टुकड़े गिरने लगते हैं और वो भोजन को खाना सीख जाता है। इस प्रकार उन्होंने एंड तक, मतलब फर्स्ट टाइम उसे बहुत कम ज़्यादा समय लगा, सेकेंड टाइम थोड़ा सा कम टाइम लगा, और एंड में क्या होता है कि एक समय ऐसा आता है कि कबूतर सीख जाता है कि उसे अब कैसे भोजन प्राप्त होगा और कहाँ से प्राप्त होगा। तो उन्होंने क्या बताया है कि क्रियाओं पर सबसे ज़्यादा उनने जोर दिया है।
इसलिए इसे क्रिया प्रसूत का सिद्धांत कहा जाता है। तो ये तो हो गए दोनों सिद्धांत। पहला सिद्धांत मैंने आप लोगों को चूहे का बताया है जो पिछली वीडियो में था, और अब सेकंड सिद्धांत है कबूतर का। तो कबूतर ने भी क्या किया है, खुद से पुनर्बलन किया है, खुद से क्रिया करके देखा है, तो इसे ही हम स्किनर का क्रिया प्रसूत अनुबंध का सिद्धांत कहते हैं। अब है स्किनर के अन्य नाम जो किस किस सिद्धांतों के इनके नाम होते हैं। सबसे फर्स्ट है सक्रिय अनुबंध का सिद्धांत। इन्हें सक्रिय अनुबंध का सिद्धांत यानी कि एक्टिव सक्रिय अनुबंध का सिद्धांत कहते हैं। सेकंड है उद्दीपन, अनुक्रिया उद्दीपन का सिद्धांत कहा जाता है। पहले रिस्पॉन्स होगा, बाद में स्टिमुलस होगा, इसलिए इसे हम अनुक्रिया उद्दीपन का सिद्धांत कहते हैं। थर्ड है RS theory के नाम से इन्हें जाना जाता है, क्योंकि थॉर्नडाइक की थ्योरी थी, SR theory थी, लेकिन जो इनकी थ्योरी है वो है RS theory है। फोर्थ है क्रिया प्रसूत अनुबंध का सिद्धांत कहा जाता है। नेक्स्ट है कार्यात्मक प्रतिबद्धता का सिद्धांत कहते हैं इसे हम। फिर नेक्स्ट इसे साधनात्मक अनुबंध का सिद्धांत भी कहा जाता है। Then next last है स्किनर बॉक्स प्रयोग कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि जब स्किनर महोदय की जब मृत्यु हो गई तो इनके जो स्टूडेंट हैं इन्होंने इस बॉक्स का नाम स्किनर बॉक्स रख दिया गया, क्योंकि जो स्किनर महोदय इन्होंने ये खुद बॉक्स बनाए थे, क्योंकि इन्होंने दो प्रयोग किया था। फर्स्ट प्रयोग था इनका चूहे पर और सेकंड प्रयोग था इनका कबूतर पर। अब आता है पुनर्बलन। पुनर्बलन यानी क्या होता है कि जब कोई चीज हम बार बार दोहराते हैं, जैसा कि आप लोगों ने देखा था कि हमने चूहे पर, तो चूहे ने भी क्या करा, भोजन को पाने के लिए बार बार प्रैक्टिस करी। उसी प्रकार कबूतर ने भी क्या किया कि बार बार प्रैक्टिस करी, बार बार चोंच मारा, तो उसे भोजन की प्राप्ति हुई। तो पुनर्बलन वह होता है जो भी कार्य हम बार बार दोहराते हैं, जिसे हमें सीखने में हेल्प मिलती है, उसे हम पुनर्बलन कहते हैं। पुनर्बलन इसलिए इसे क्रिया प्रसूत अनुबंध का सिद्धांत कहा जाता है। पुनर्बलन का जो प्रयोग है वो सबसे ज्यादा कौन से महोदय ने किया है, तो उनका प्रयोग स्किनर महोदय ने किया है। और पुनर्बलन के जो जनक हैं, जनक इनके कौन है, क्लार्क हल है, जिसे CL भी कहा जाता है। पुनर्बलन दो प्रकार के होते हैं, टाइप्स ऑफ Reinforcement। फर्स्ट होता है पॉजिटिव एंड सेकंड होता है निगेटिव। पॉजिटिव में क्या आ जाएगा, ऐसा पुनर्बलन जो अनुक्रिया की संभावना को बढ़ाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे पुरस्कार और सम्मान। जैसे हम फॉर एग्जाम्पल एक ले लेते हैं कि हमारी क्लास में कोई बच्चे हैं, उनमें से आधे बच्चे पास हो जाते हैं, तो उनको क्या दिया जाता है, पुरस्कार दिया जाता है, सम्मान दिया जाता है, उनके हम पुनर्बलन को बढ़ाते हैं, तो उसे ही हम पॉजिटिव कहते हैं, यानी कि सकारात्मक। नेगेटिव यानी हो जाएगा नकारात्मक, ऐसा पुनर्बलन जो अनुक्रिया की संभावना को कम करता है। जैसे कोई बच्चा एग्जाम में फेल हो जाता है तो उसे क्या किया जाता है, दंड मिलता है, पेरेंट्स की तरफ से पनिशमेंट मिलती है कि तुम अच्छे से पढ़ाई क्यों नहीं किए। तो इस तरीके से पुनर्बलन के टू टाइप्स होते हैं, पॉजिटिव then negative. इसी प्रकार हम जीवों पर ले लेते हैं कि पॉजिटिव में क्या आ जाएगा, जैसे चूहे ने प्रयोग किया तो फर्स्ट प्रयोग क्या किया था कि उसने लीवर पर बटन प्रेस किया तो उसे क्या हुआ कि फ्रूट्स यानी कि कुछ भोजन के टुकड़े उसे गोलियां मिलने लगी। नेगेटिव में क्या आ जाएगा कि वो गलत बटन दबाता तो उसे इलेक्ट्रिक झटके मिलते, करंट मिलता, तो उसे दंड मिलता, पनिशमेंट मिलता। तो ये होता है हमारा पुनर्बलन के प्रकार। क्रिया प्रसूत सिद्धांत की विशेषताएं हैं। सबसे फर्स्ट विशेषता है पुनर्बलन एक आवश्यक तत्व होता है। जो पुनर्बलन है बार बार दोहराने की जो भी प्रक्रियाएं होती है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट नीड होती है। सेकंड है यह सिद्धांत मंदबुद्धि बालकों के लिए होता है जिससे अधिगम करने में सहायक होता है। जितने भी मंदबुद्धि हो या वीक बालक हो उनके लिए learning करने में पुनर्बलन मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। थर्ड है सीखने की क्रिया में अभ्यास पर अधिक बल दिया जाता है। आप जितना ज़्यादा लर्न करोगे, जितना ज़्यादा सीखोगे, आपका प्रैक्टिस, आपका डेवलपमेंट उतना ज़्यादा ग्रोथ करेगा। तो ये तीन विशेषताएं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इन तीन विशेषताओं को किसने बताया? स्किनर महोदय जी ने बताया। अब स्किनर महोदय ने शिक्षा जगत में पुनर्बलन के चार प्रकार बताए। सबसे फर्स्ट होता है सतत यानी कि लगातार कंटिन्यू करते रहना चाहिए। सेकंड है निश्चित अंतराल पुनर्बलन। थर्ड है निश्चित अनुपात में पुनर्बलन देते रहना चाहिए। और फोर्थ है परिवर्तनशील पुनर्बलन, समय के अनुसार यह परिवर्तन भी हो सकता है। तो I hope guys इन सभी चीज़ों को मैंने क्लियर कर दिया कि पुनर्बलन क्या होता है, कबूतर पर कैसे प्रयोग किया गया है, इन्हें किन किन नामों से जाना जाता है। तो I hope आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो पे। जो हमारा नेक्स्ट वीडियो रहेगा वो रहेगा पावलोव के सिद्धांत पर कि पावलोव ने कैसे कुत्ते पर प्रयोग किया है। तो तब तक के लिए thanks for watching, like and subscribe this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you.